स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। तो ये वीडियो है आम आदमी और व्लॉगर्स की लाइफ के कंपैरिजन पे कि कौन सी बातें हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमेशा हर रोज़ करते हैं, पर इसके बावजूद जब व्लॉगर्स को वो करते हुए देखते हैं तो अक्सर मैंने लोगों को कमेंट सेक्शन में कहते हुए सुना है कि व्लॉगर्स आप महान हो। सबसे पहला फैक्ट, घर के कामकाज, जिसे हम हाउस होल्ड चोर्स भी कहते हैं। घर के कामकाज जब व्लॉगर्स करते हैं तो उनके कमेंट सेक्शन में, और ये किसी एक व्लॉगर के लिए नहीं है, किसी एक फैमिली के लिए नहीं है, कितने सारे ऐसे व्लॉगर्स हैं जो अक्सर टाइम टू टाइम घर का काम करते हैं और कमेंट सेक्शन में लिखा जाता है आप कैसे अच्छे से घर को संभालते हो। मैं आपको बता दूं, आपकी माएँ, कुछ लोगों की बीवी, कुछ लोगों की बहनें, कुछ लोगों के पिता, कुछ लोगों के भाई, सब घर संभालते हैं। मुड़ के देखिए, व्लॉगर्स को देखते हैं आप फ़ोन में और घर में लोगों को देखेंगे तो आपको पता लगेगा, और कुछ लोगों को पता भी होगा कि, और वो कहते भी होंगे कि यार ये सब तो हम भी करते हैं। देखिए, सिर्फ लक का मामला है, that's all. They are lucky कि उनका व्लॉग वो दिखाते हैं, अपनी ज़िंदगी को जैसे वो जी रहे हैं वो दिखाते हैं, और आगे जाके उनको उस ज़िंदगी को जीने के लिए महान कहा जाता है। But trust me, your mothers, your wife, your sisters, everyone is as महान एज these vloggers are. और इस बात से मैं आपको बता दूं कि मैं ये नहीं कहती हूँ कि व्लॉगर्स अपने आप को कह रहे हैं, नहीं, आइडलाइज किया जाता है व्लॉगर्स को कि आप जैसा कोई नहीं है। बट सच में बोलूँ तो हर घर में एक ना एक ऐसा इंसान है जो कहीं ना कहीं किसी व्लॉगर से ज़्यादा ही कुछ कर रहा होगा। बस फ़र्क ये है कि वो कैमरे के सामने करते हैं और आप कैमरे के पीछे करते हैं। अब बात आती है बच्चों को संभालने वाली। कितने ऐसे व्लॉगर्स हैं जिनके कमेंट सेक्शन में मैंने टाइम टू टाइम पढ़ा है। अब डायरेक्टली अगर मैं एक रेफरेंस दूँ तो कमेंट सेक्शन में मैंने अभी रिसेंटली पढ़ा था flyingbeast के, अ, जो गौरव तनेजा है उनके कमेंट सेक्शन में कि भैया आप जो जिस तरीके से अपने बच्चों का ख्याल रखते हो ना, अरे कितने सारे घर ऐसे हैं जहाँ पे मेड्स अफोर्ड नहीं कर सकते लोग। अपने बच्चों की परवरिश ए टू जेड, छोटे से लेके बड़े होने तक माओ ने अपने हाथों से कर दी। कितनी ऐसी औरतें हैं, एक टाइम तक आपको पता है कि रितु राठी भी पायलट थी, है ना, पर आज कितनी ऐसी और औरतें हैं इस दुनिया में जो घर भी संभालती हैं, बाहर जाके काम भी संभालती हैं, हाउसवाइफ भी है, वर्किंग भी है, वर्क फ्रॉम होम भी कुछ करते हैं, फिर भी घर संभालते हैं, अपने बच्चों की परवरिश भी कर रहे हैं, और ये सब, ये सब कुछ कर रहे हैं बिना कैमरे के। सोच के देखिए, आपके दिमाग में ये बात प्रोसेस हो जाएगी कि आम आदमी भी उतना ही खास है, आम औरत, आम आदमी सब उतने ही खास। गिल्ट, गिल्ट एक ऐसी चीज़ है जो आम लोगों को कई बार होता है ये देख के कि काश हम अपनी फैमिली के लिए ऐसा ही कुछ कर सकते होते। और ऐसे से मेरा मतलब है बड़े बड़े बर्थडे बैश, रोज़ सेलिब्रेशंस, रोज़ घूमना, रोज़ वेकेशंस। अब मैं आपको बता दूं कि आपको ये गिल्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आपको दिल में थोड़ा सा भी दुख नहीं लाना चाहिए जब आप दूसरों को, व्लॉगर्स को स्पेशली खुशियाँ मनाते देखते हैं। उसका रीज़न मैं आपको बता देती हूँ। व्लॉगर्स बहुत ज़्यादा कमाते हैं, उनकी अर्निंग मंथली वीडियो से भी होती है, कोलैबोरेशन से भी होती है। अब अपनी लाइफ दिखा के वो कमा रहे हैं तो उसे थोड़ा इंटरेस्टिंग तो उन्होंने बनाना ही है। अब ये बर्थडे बैश से हो जाए या घूमने से हो जाए, ultimately time to time vloggers अपनी लाइफ को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ये सब चीज़ें प्लान करते हैं। इसमें आपको दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। आप दिल से जो भी कुछ कर रहे हो अपने परिवार के लिए, वो उसी के बराबर है जो व्लॉगर्स कर रहे हैं अपने परिवार के लिए, क्योंकि कोई भी अपने परिवार के लिए बुरा नहीं चाहता, वो बेस्ट से बेस्ट करता है। तो इस एक्स्ट्रावेगेंट लाइफ को देख के कभी भी अपने दिल में कोई बुराई, कोई गिल्ट मत लाइए। आगे बढ़ते हैं। डिस्प्ले ऑफ इमोशंस जो है वो व्लॉगर्स बहुत अच्छे तरीके से करना जानते हैं। कितने सारे थंबनेल्स पे आपको व्लॉगर्स रोते हुए दिखेंगे, या फिर अपनों को दिखाएंगे ज़ख्मी, या फिर हॉस्पिटल बेड पे। तो आप याद रखिएगा कि एक आम आदमी ऐसा नहीं करता है। हाँ, व्लॉगर्स की लाइफ ही पब्लिक है तो वो हर चीज़ दिखाते हैं, पर मेरे हिसाब से, और ये रिसर्च में भी साबित हुआ था कि जब कोई बड़ा रोता है तो वो अक्सर अपना रोना छुपाना चाहता है, वो अकेले में रोना पसंद करता है। व्लॉगर्स के बारे में मुझे कभी भी समझ नहीं आता कि वो कैमरा पे रो कैसे लेते हैं। ये चीज़ मुझे अजीब सी खटकती है, क्योंकि क्या है ना, जब कोई रोता है, आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा, तो कोई नहीं चाहता कि उसका रोना, उसकी वीक साइड कैमरे पे, ऐसा नहीं है व्लॉगर्स भी इंसान है, वो रो सकते हैं। और अचानक से रोना और बैठ के कैमरे के सामने बात करते हुए रोने में फ़र्क है। अचानक से कैमरे के सामने रोने में वो बात फिर भी जेन्युइन लगती है कि चलिए एक बात करते करते रोना आया, बट कैमरा अपनी तरफ करके जब कोई रोता है, और मैं एक या दो या तीन व्लॉगर्स के लिए मैंने कितनी जगह नोटिस करा है,
अपने ही चैनल पे खुद को रोते हुए थंबनेल पे दिखा देते हैं।
सो दैट रियली हर्ट्स. और आम आदमी कभी ऐसे नहीं करता, क्योंकि वो चाहता है कि इमोशंस जो होते हैं उनको प्राइवेट रखा जाए, क्योंकि हर किसी के लिए उसकी प्राइवेसी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस बात को भी हम गौर से समझें, ये मेरा नेक्स्ट पॉइंट है प्राइवेसी, कि व्लॉगर्स की लाइफ कैसी अजीब सी है ना, और मुश्किल भी है। ऑफ कोर्स सड़क पे चलते हुए हर इंसान को ये पता है कि इसके घर में कल ये हुआ था, परसों ये हुआ था। हमें तो ये तक पता है कि उनके घर में खाना क्या बना, या फिर वो कब कहाँ जा रहे हैं और कब कहाँ से आ रहे हैं। ये प्राइवेसी एक आम आदमी की लाइफ में भर भर के होती है, और वो ज़रूरी क्यों है पता है? ताकि हर परिवार की बातें, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था, उस परिवार तक ही रहें।
जब कोई अपनी लाइफ को पब्लिक करने को डिसाइड करता है तो सोचिए, वो आने वाले टाइम के बारे में नहीं सोचता होगा। शायद कई लोग ये नहीं सोचते कि जब हम व्लॉगिंग करेंगे तो आगे आके हमारे क्लेम्स जो हम व्लॉगिंग में टाइम टू टाइम करते हैं, उन क्लेम्स को डिनाई करने के लिए भी लोग आ जाएँगे। किसी का भी पास निकल के आ सकता है। कितनी अनस्टेबल लाइफ है, इसलिए प्राइवेसी ज़रूरी होती है। हर परिवार में मन मुटाव हो सकते हैं, भर भर के होते हैं। No one is perfect but public कर देना अपनी पूरी लाइफ को इस हद तक। और फिर ऊपर से कई लोग परफेक्शन भी दिखाते हैं। कितने सारे व्लॉगर्स हैं जो लाइफ में सिर्फ़ खुशी दिखाते हैं। बहुत थोड़े बहुत हैं जो कि एक्चुअली you know हमेशा टाइम टू टाइम रियलिटी दिखाते हैं। मुझे संभावना के व्लॉग्स मैंने पहले भी कहा था, मुझे बहुत रियल लगते हैं। आ, मुझे जो दिबीना है, दिबीना गुरमीत, उनके व्लॉग्स बहुत रियल लगते हैं। खुशहाली भरी लाइफ सबकी नहीं होती है और कुछ लोग अपने आप को परफेक्ट पोर्ट्रे करते हैं और उसके बाद चीज़ें अच्छा भी नहीं लगता। किसी की परिवार की हर बात हमें पता है और उसके ऊपर जो क्लेम्स हैं वो भी हमें पता है। ये सब बहुत टॉक्सिक सा फील होता है। अच्छा था वो ज़माना जब सोशल मीडिया इतना हावी नहीं था और जब नहीं था सोशल मीडिया वो तो और भी अच्छा था क्योंकि सब कुछ घरों तक रह जाता था। इस टाइम पे तो कभी कभी पड़ोसी को भी कोई बात नहीं पता होती थी। आज पड़ोसी छोड़िए, दूसरे मुल्क वालों को भी पता है कि आपके घर में क्या चल रहा है। बहुत हिम्मत है व्लॉगर्स में और मैं हमेशा कहूँगी व्लॉगर्स जो करते हैं वो आसान नहीं है। इसलिए हमेशा वो फाइन लाइन व्लॉगिंग में होनी चाहिए और आम आदमी को पता होना चाहिए कि व्लॉगिंग लाइफ नहीं होती। जो व्लॉग करते हैं उनके लिए भी मैं बोल दूं कि लाइफ में व्लॉगिंग कीजिए, व्लॉगिंग को लाइफ मत बनाइए। That'll be all. Thank you so much for watching. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye और अपने व्यूज़ मेरे इस वीडियो को लेके ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। Thank you guys for always giving your love and support on my channel. और हाँ, कभी भी किसी के लिए हेट कमेंट किसी के चैनल पे जाके मत कीजिएगा, किसी के लिए हेट मत फैलाइएगा। Always spread love, peace and prosperity. That'll be all. Thank you so much for watching. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye.